हेलो फ्रेंड्स हेल्दी निन्पूर्ट चैनल में आपका स्वागत है आज में बनाऊंगी पालक चीला चलियए देखते हैं पालक चीला को बनाने के लिए हमें किन-किन चीजेओ के जरुसip पालक चीला के लिए जैये एक कटोरी पालक जिसको हमने दोके काट लिया है आजा कटोरी बेसन एक चोथा कटोरी धन्या एक चम्मज घी अद्रक लैस्वन हरी मिर्ज का पेस्ट बना लिया जो कि आधा चम्मज है नमक स्वादे निस्वार एक मिक्सिंग बॉल लेंगे उसमें एक कटोरी पालक डाल देंगे अब इसमें आधा फेटोरी बेचन लिया है वो डाल देंगे एक चोधाई कप धनिया लिया था वो डाल देंगे अब इसमें अद्रक लैस्वन हरी मिर्ज का जो पेस्ट लिया था आधा चमच वो डाल देंगे अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके एक थिक बैटर बना लेंगे प्रेंट्स बेटर में अब नमक डाल देंगे मिक्स कर देंगे अच्छे से प्रेंस हमारा बैटर रेडी है अब पैन गरम करेंगे एक चमच घी डाल देंगे प्रेंस पैन गरम हो गया है अब इसमें बैटर डाल देंगे और उसको अच्छे से फैला देंगे कुछ इस तरीके से अब इसको दोनों तरफ से अच्छे से सीख लेना है अब इसको हम पलड देंगे आप देख सकते एक तरफ यह कितना अच्छे से सिख गया है फ्रेंड्स हमारा पालक चीला रेडी है पालक चीली के साथ हमने पोस्ता दाना की चकनी बनाई है पोस्ता दाना की चकनी बनाने के लिए हमें चाहिए लैसून चार से पाच कलिया हरी मिर्च एक नीगू का रस आधा चमच नमक स्वादानुसार पोस्ता दाना दो चमच प्रेंड्स अब हमें पोस्ता दाना को लो टू मीडियम फ्लेम पर एक से दो मिनट तक अच्छे से भूल लेना है प्रेंड्स हमारा पोस्ता दाना भून गया है अब इसको ठंडा होने के लिए दो मिनट के लिए छोड़ देंगे प्रेंट्स हमारा पोस्तादाना खंडा हो गया है अब मिक्सर जार लेंगे उसमें पोस्तादाना डालेंगे हरी मिर्ष डाल देंगे लैसुन की कलियां डाल देंगे नीबू डालेंगे आदाच्छा मश्चो लिया था नमक स्वादनिसार अब इसको ग्राइंड करनेंगे फ्रेंड्स हमारी पुस्ता दाना की चतनी रेडी है फ्रेंड्स अब आपको ये वीडियो पसंद आया होगा आप मेरे चैनल को जितना हो सके लाइक करें, सस्क्राइब करें, शेयर करें ताकि मैं और भी simple and easy to make healthy Indian food की रेसिपी लाते रहूँ प्रेंड्स जिल लोगों ने मेरी previous वीडियो नहीं देखिये उसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है आप जाके देख सकते हैं थैंक्स पर वाचिं मैं वीडियो